दिल्ली की तीन सीमाओं पर बैठे किसानों का प्रदर्शन खत्म होने के आसार नजर आने लगे हैं गाजीपूर बॉर्डर पर बेरिकेट्स हटाए जाने लगे हैं जल्द ही सडके खुल जाएगी बॉर्डर पर कोई अप्रिय घटना ना हो इसके लिए ड्रोन से निगरानी हो रही है पुलिस सीमेंट से बने बैरिकेट को हटा रही है साथ ही सडक के बीच में लगाई गई लोहे की कीले भी हटाई जा रही है किसानों के प्रदर्शन को शुरू से ही कॉंग्रेस का साथ मिल रहा है सरकार की तरफ से उठाएगा इस कदम को कॉंग्रेस सांसद रहुल गांथी ने किसानों की जीत बताया है साथ ही उन्होंने उमीद जताई है कि जल्द ही किसान अपने घर जा पाएंगे किसानों की बात सरकार मान लेगी और क्रिशी कानून हटा देगी राहुल गांधी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि अभी तो सिर्फ दिखावटी बैरिकेट हटे हैं जल्द ही तीनों क्रिशी विरोधी कानून भी हटेंगे अन्यदाता सत्याग रहे जिन्दाबाद पतादे की क्रिशी कानूनों के खिलाफ पिशले कई दिनों से बंद पड़ी सड़कें अब जल्द खुलने की उम्मीद है दिल्ली पुलिस टिक्री बॉर्डर के बाद अब गाजीपूर बॉर्डर से बेरिकेट सटाने का काम कर रही है सुप्रीम कोर्ड में सुनवाई के दौरान ये बात सामने आई थी कि रास्ता बंद होने की वज़ह से आम लोगों को परिशानी का सामना करना पड़ रहा है जिसके बाद किसानों ने कहा था कि रास्ता उन्होंने बंद नहीं किया है बलकि दिल्ली पुलिस ने किया है दिल्ली पुलिस कमिशनर राकेश अस्थाना ने भी ये कहा है कि रास्ता खूलने के लिए पुलिस भी तैयार है